एक लिख्स चेनल, जेकं श्वाघ दैसे अविश्वीयक्स, ओव्टो cried रिडिंग केई सप्सक्ष्ट ए फीचर लाइंग का बना जाता है। फीचर लाइंग का परिश्वीयक्स ग्रेडिंग रिद्ष लाइंग के रूखता जाता है। आव्टोकेड में बनाई या थीचि या फीचि लाइन बनाने के लिए यह तो कोई alignment हो ने हमक識 और भीडिदी फ्नी लामला सकते हैं आटोकेट में फीचर लाइन करने के लिए सबसे पहले एक सर्फिस मना जाता है और सर्फिस में जिसका फीचर लाइन बनाना इसको एक पौर लाइन बना जाता है कि लाइन बनाने के लिए क्रियेट लाइन को सबसे पहले एक करेंगे क्लियेट लाइन के वाद एक दो लाइन डर्क करना है एवी और वीचिक इसका दितर ना अब इसके वाद हम लोग create desired panel में जाकर feature line पर जाकर left click करेंगे और इसका जो expansion है उसमें create feature line पर जाकर left click करेंगे उसके वाद हम लोग जो दो line ट्रा किया है उस पर जाकर click करेंगे इसका left click करने के बाद enter डालेंगे तो create feature line ने dialogue box खुलेगा इसमें सबसे पहले site site one इसको रहने देना है इसके बाद हम लोग name में जाकर feature next counter next counter नेक्ट काउंटर में तो one two three अपने आप जितना feature line बनेगा अपने आप लेगे यह होते जाएगा तो हम लोग feature की जाएगा है ABC और style में हम लोग इसको expand करकर कुछ भी select कर सकते हैं center line corridor जो ही है तो हम लोग basic feature line पर click करके इसको रहने देए इसके बाद फिर हम लोग ok कर लेते हैं तो फिचर लाइन इसके रिएठ हो गया इस feature line को देखने के लिए हम लोग सब zoom करते हैं feature line का property देखने के लिए new sites पर जाके left click करेंगे उसका site 1 जो हम लोग का जो feature line का जो sites है site 1 उसे features line है उस पर जाकर right click करेंगे तो यहां पर हम लोग property जाकर left click करेंगे तो इस feature line के वारे में total जनकारी है यहां पर दिखाये जा रहा है इसमें कब देख पा रहे हैं अस्टेटिक्स है इस में site aesthetic से प्रोपर्टी में feature line दो feature line number of point four elevation point zero 2D length 3D length maximum elevation minimum elevation maximum minimum grade अब इसके बाद हम लोग इसाए group aesthetic से में जाकर देख सकते हैं अस्टेटिक्स में अस्टेटिक्स में लेयर 3D length maximum minimum elevation इसी तरह से अब feature lines को create कर सकते हैं thank you for watching my channel इस तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए like कीजिए share कीजिए धन्यवाद धन्यवाद